आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे चैनल में। कैसे हैं आप? मैं तो ठीक हूँ और आशा करती हूँ आप सब लोग भी ठीक होंगे। आज का जो डिज़ाइन है बहुत ही बिल्कुल अलग सा और यूनिक सा डिज़ाइन है। इस कलर को बनाने के लिए मैं तीन कलर का यूज करने वाली हूँ और दो कलर कॉम्बिनेशन के साथ मैं आपको इसको दिखाऊंगी। एक मैं डार्क के साथ दिखाऊंगी, एक मैं लाइट के साथ दिखाऊंगी। लाइट के साथ मैं बनाने जा रही हूँ, ये देखिएगा, ये मैंने लाइट का पाउडर बना लिया है ऑफ वाइट इसमें, और इसके साथ में मैं ये वाला ग्रीन इसमें यूज करूँगी और इसके साथ करूँगी मैं पिंक वाला। ये तीन कलर कॉम्बिनेशन के साथ मैं बना के दिखाऊंगी। वो तीन कलर कॉम्बिनेशन का मैं बीच में दिखाऊंगी आपको। जैसा भी आपको अच्छा लगे उस तरह से आप बना सकते हो। और आप चाहे तो इसमें बहुत सारे मल्टी कलर भी का भी यूज कर सकते हो, जितने भी आपके पास बची हुई ऊल पड़ी हो। चलिए चलते हैं अपने डिजाइन की तरफ। ये देखिएगा इस तरीके से। और ये मैंने टोटल बाईस फंदे लिए हैं, ट्वेंटी टू फंदे लिए हैं और चार चार फंदों के मल्टीपल इसमें मेरा डिजाइन चलेगा। दो फंदे इसमें एक्स्ट्रा हैं अपने डिजाइन को इक्वल करने के लिए। ठीक है, पहली रो है और पहला फंदा, पहला फंदा इसमें मैं सीधा बनाऊंगी वाइट कलर से, ये ऑफ वाइट कलर से ही धागा अपनी साइड लाएंगे। जिस कलर से भी आप बॉर्डर बनाओगे उसी कलर से हमें ये दोनों, ये उल्टा फंदा बनाया मैंने, धागा पीछे, फिर सीधा फंदा बनाया, धागा अपनी साइड, फिर उल्टा फंदा बनाया। इस तरह से ये पूरी रो हम कंप्लीट करेंगे। एक फंदा सीधा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। इसी तरह से हम दोनों रो बनाएंगे, उल्टी भी सीधी भी। उल्टी साइड से जो फंदा हम उल्टा बनाएंगे उसको उल्टा ही सीधा बनाएंगे, जो सीधा बनाएंगे उसको उल्टा बनाएंगे। ठीक है, इसी तरीके से, यानी सीधे के ऊपर सीधा, उल्टे के ऊपर उल्टे आने चाहिए हमारे दोनों साइड में। चलो दोनों फंदे दोनों रो बनाते हैं, फिर आपको मिलते हैं। ये उल्टी साइड, इसकी उल्टी साइड पहला फंदा मेरा इसमें सीधा आ रहा, दूसरे वाला उल्टा आ रहा। इसी तरह से आप बनाना, सीधे के ऊपर सीधा और उल्टे के ऊपर उल्टा। चलिए दोनों रो बना के कंप्लीट करते हैं। ये देखिएगा इस तरीके से। अब ये डिजाइन की मेरे थर्ड रो है और थर्ड रो में मैं इसमें अपना फर्स्ट सेकंड कलर लगाने वाली हूँ, जो मेरा ये ग्रीन कलर का है। ये देखिएगा इस तरीके से। इसको थोड़ा सा यहाँ पे मैं सिक्योर कर लूँगी। पहला फंदा सीधा बनाया, अगले वाला भी मैं सीधा बनाऊंगी। धागा अपनी साइड लाएंगे, थर्ड वाले फंदे को उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे लेके जाएंगे, ये फोर्थ वाले फंदे को हम सीधा बनाएंगे। ये देखिएगा, और इसको हम फिफ्थ वाले फंदे को हम स्लिप करेंगे। ये देखिएगा, पहला फंदा मैंने सीधा बनाया, सेकंड वाला भी सीधा बनाया, थर्ड वाला उल्टा बनाया, फिर फोर्थ वाला फंदा मैंने सीधा बनाया, फिफ्थ वाले फंदे को मैंने स्लिप किया। आगे फंदा मैं सीधा बनाऊंगी, ये वाला, ये देखिएगा। यहाँ से हम फिर रिपीट करेंगे अपना धागा अपनी साइड, दो बन गए फंदे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, तीन फंदे बन गए। अब ये फोर्थ वाले फंदे को मैं स्लिप करूँगी, यही चार फंदे मेरे बार बार रिपीट होंगे। ये देखिएगा, ये एक्स्ट्रा फंदा है मेरा, सीधा बनाया था, उसके बाद एक फंदा मैंने सीधा बनाया, फिर उल्टा बनाया, फिर सीधा बनाया, फिर ये फंदा मैंने स्लिप किया, फिर एक फंदा मैंने सीधा बनाया, फिर उल्टा बनाया, फिर सीधा बनाया, फिर ये वाला फंदा मैंने स्लिप किया। यही चार फंदे हैं जिसमें मेरा डिजाइन चलेगा। अब आगे एक बार और बताती हूँ आपको। ये देखिएगा, पहले वाला हम सीधा बनाएंगे, धागा अपनी साइड, ये वाला फंदा उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, इस वाले फंदे को सीधा करेंगे और इसको हम स्लिप करेंगे। ठीक है, चलिए इसी तरह से अपनी पूरी रो को बनाते हैं। एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदे को स्लिप करेंगे, धागा पीछे रहेगा, एक फंदा फिर से सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा और इस वाले फंदे को स्लिप करेंगे। ये फंदा मेरा सीधा आएगा इस तरीके से। ये देखिएगा, उल्टी साइड है, उल्टी साइड जो फंदे हमने बनाए हैं, उल्टा बनाया है तो वहाँ पे आप उल्टा बनाना, जहाँ पे सीधा है तो वहाँ पे सीधा बनाना। जो फंदा हमने स्लिप किया उसको हम स्लिप करेंगे ऐसे। ठीक है, ये देखिएगा, सीधे के ऊपर सीधा, उल्टे के ऊपर उल्टा, स्लिप जो कराया उसको स्लिप करेंगे। इसी तरह से पूरी रो को बना के हम स्लिप कंप्लीट करेंगे। चलिएगा कर लेते हैं डिजाइन की फोर्थ रो। ये देखिएगा, ये चार रो के बाद इस तरह का डिजाइन आएगा हमारे, चार रो बन के कंप्लीट होगी। हम एक कलर से दो रो बनाएंगे। अब ये हमारी फिफ्थ रो है और फिफ्थ रो बिल्कुल हम जैसे हमने फर्स्ट रो बनाई थी इससे वाइट कलर से, इसी तरह से बनाएंगे। पहले वाली ये देखो यहाँ पे सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ, इस वाले फंदे को हम उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, बीच वाला फंदा सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, ये वाला फंदा हम उल्टा बनाएंगे। जो हमने फंदा स्लिप किया था ये हमारा सीधा आना चाहिए, ठीक है, ये ध्यान रखना इस तरीके से। फिर धागा अपनी तरफ, ये वाला फंदा उल्टा, धागा पीछे, बीच वाला फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, फिर फंदा उल्टा। जो हमने फंदा स्लिप किया था ये हमारा सीधा आना चाहिए। इसी तरह से हम बनाते हुए पूरी रो को अपनी कंप्लीट करेंगे। ये देखो पहले वाला फंदा हमारा उल्टा आया, धागा पीछे, बीच वाला सीधा आया, धागा अपनी तरफ, फिर उल्टा आया। जो फंदा हमने स्लिप किया था उसको हम सीधा बनाएंगे इस तरीके से, ठीक है। चलिए पूरी रो को कंप्लीट करते हैं इस इसी तरह से बनाते हुए। अब यहाँ पे हमारी सिक्स्थ रो है। सिक्स रो में जो फंदा हमारा उल्टा है, ये पहले वाला फंदा मेरा सीधा आ रहा, इसको सीधा बनाऊंगी, धागा अपनी तरफ, सेकंड वाला उल्टा आ रहा, थर्ड वाला फिर सीधा आ रहा। इसी तरह से बना के हम इनको कंप्लीट करेंगे। जो फंदा हमारा उल्टा है उसको उल्टा बनाएंगे और जो हमारा फंदा सीधा है उसको हम सीधा ही बनाएंगे। चलिए अब बना लेते हैं और पूरी रो को बना के अपनी कंप्लीट करते हैं इसी तरीके से, ठीक है। डिजाइन की सिक्स्थ रो है, ये देखिएगा, ये सिक्स रो का डिजाइन बन के कंप्लीट हो गया। दो रो इसमें और बनाएंगे जो हम अपनी पिंक कलर लगाएंगे।
ये देखिएगा पिंक वाले कलर लगा लिया मैंने अपना, और ये मेरा थर्ड कलर है। पहले वाला फंदा मैंने सीधा बनाया, ये सेकंड वाला फंदा भी मैं सीधा बनाऊंगी इस तरीके से, ठीक है। दोनों फंदे सीधे बनाए और जी थर्ड वाला फंदा इस बार हम इसको स्लिप करेंगे यहाँ पे। ये फोर्थ वाले फंदे को फिर हम सीधा बनाएंगे ऐसे, धागा अपनी तरफ। जो ये फिफ्थ वाला फंदा है इसको मैं उल्टा बनाऊंगी। अब एक बार आपको समझाती हूँ। पहले वाला फंदा मैंने सीधा बनाया पिंक कलर से, दूसरे वाला फंदा भी मैंने सीधा बनाया पिंक कलर से, और थर्ड वाला फंदा मैंने स्लिप किया। फिर ये वाला फंदा सीधा बनाया, ये उल्टा बनाया। अब ये फंदा मैं सीधा बनाऊंगी यहाँ पे, और ये बीच वाला फंदा मैं स्लिप करूँगी। ऐसे ही आपको करना है। इस वाले फंदे को हम स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ, इस फंदे को उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा बनाएंगे ऐसे, और इस वाले को हम स्लिप करेंगे। ये देखिएगा, पहला बनाया सीधा, दूसरे वाला भी सीधा बनाया, थर्ड वाले को स्लिप किया, फिर ये फंदा सीधा बनाया, ये उल्टा बनाया, ये सीधा बनाया, फिर इसको हमने स्लिप किया, फिर बीच के जो तीन फंदे हैं, ये वाला सीधा, ये उल्टा, ये सीधा, फिर स्लिप किया। इसी तरह से करते हुए पूरी रो को अपने कंप्लीट करेंगे। चलिएगा बना लेते हैं इसको हम। ये डिजाइन की सेवन्थ रो है। एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, फोर्थ वाले को स्लिप करेंगे। अब ये डिजाइन की मेरे एट रो है। पहले वाला फंदा इसमें मेरा उल्टा आ रहा है तो उल्टा बनाऊंगी, बीच वाला सीधा आ रहा तो इसको मैं सीधा बनाऊंगी, फिर ये फंदा उल्टा आ रहा तो इसको उल्टा, ये वाला स्लिप है तो इसको स्लिप करेंगे, फिर उल्टा बनाएंगे, फिर एक फंदा बीच का सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ, फिर उल्टा बनाएंगे, इस फंदे को स्लिप करेंगे, इस फंदे को उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे, इस वाले फंदे को हम सीधा बनाएंगे। इसी तरह से पूरी रो को कंप्लीट करेंगे। जो फंदा उल्टा आ रहा है उसको उल्टा, जो सीधा आ रहा है उसको सीधा, जो स्लिप है उसको स्लिप करेंगे। एट रो है डिजाइन की, पूरी रो को बना के कंप्लीट करेंगे। ये देखिएगा एट रो के बाद ये डिजाइन इस तरह का दिखेगा, और अगर आप इसको डार्क कलर के साथ बनाना चाहो तो ये इस तरह का दिखेगा। जो भी आपको कलर पसंद आए उस तरह का बना सकते हैं। और ये मेरे डिजाइन का फाइनल लुक इस तरह का है।
ये फाइनल लुक कुछ इस तरह का आएगा। अगर आपको ये मेरा डिज़ाइन पसंद आया हो या आपको मेरे बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।